प्रिय किसान भाइयों, ये मेरा अपडेट वीडियो है, जो इसको मैं दिसंबर के लास्ट 30 या 31 दिसंबर को मैंने लगभग डाला था। इसको मैं सीडलिंग ट्रे में अगैती कद्दू की फसल लेने के लिए सीडलिंग ट्रे के सहारे इसको मैंने जमाव किया था और आपको कहा था कि मैं अपडेट वीडियो इसका दूंगा। आज मैं आपके सामने ये दिखा रहा हूँ। 104 ट्रे खानों की ये हमारी ट्रे है, जिसमें लगभग लगभग 95% रिजल्ट आए हैं। अच्छा रिजल्ट है। दो तीन पेड़ साइड के कुछ ख़राब हो चुके हैं, इनका पानी देने में थोड़ी दिक्कत हो गई थी, इसलिए ऐसा लग रहा है। लेकिन काफ़ी मैं संतुष्ट हूँ इससे कि जमाव लगभग 95-90% बढ़िया आया हुआ है। आज मैं इसको ये अपडेट वीडियो दे रहा हूँ कि क्या गजब की परफॉर्मेंस है। अब इसको ट्रांसप्लांट करने की तैयारी कर रहा हूँ। कल से मैं इसका ट्रांसप्लांट करूँगा, उसका भी वीडियो बनाऊँगा, आपको दूंगा कैसे इसको ट्रांसप्लांट करें। आप इसका लिंक ज़रूर देखिएगा इसमें। साथियों, सीडलिंग ट्रे में जब आप जमाव करना चाह रहे हैं तो मेरा एक अनुभव मैं छोटा सा है जो मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ। ये मेरा 15 से 2000 पौधे का तैयार करने का मेरा इरादा था, जिसको मैंने तैयार किया। ये सामने ट्रे है और ये एक सामने और भी ट्रे में लगा हुआ है। इस दोनों में दो दिन का फ़र्क है, दो दिन टाइम ड्यूरेशन का अंतर है। लेकिन एक अंतर और है कि इस ट्रे में मैंने कोकोपिट तीस परसेंट रखा था और चालीस परसेंट इसमें मैंने बर्मी कंपोस्ट, गोबर की बनी हुई बर्मी कंपोस्ट मैंने इसको लिया था, गाय के गोबर की, और उसमें बीस तीस परसेंट मैंने मिट्टी भी मिलाई थी, जिसका रिस्पांस ये है कि इसके पौधे ज़्यादा परफॉर्म कर रहे हैं, ज़्यादा बढ़िया डेवलप हुए हैं, ज़्यादा बड़े हुए हैं। इस ट्रे में मैंने कोकोपिट की मात्रा ज़्यादा कर दी, कोकोपिट मैंने लगभग सत्तर परसेंट कर दिया और मिट्टी इसमें बिल्कुल नहीं डाला, थोड़ी सी इसमें वर्मी कंपोस्ट डाला, जिसका रिस्पांस ये है इसके पौधे कम डेवलप कर रहे हैं। मैं अपना यह अनुभव इसी अपडेट वीडियो में ये आपको देना चाहता हूँ कि वर्मी कंपोस्ट चालीस परसेंट और चालीस परसेंट कोकोपिट अस्सी हो गया, बीस परसेंट इसमें मिट्टी मिलाया करें, खेत की मिट्टी मिला करके तब सीडलिंग ट्रे में आप भरा करें, जिससे ट्रे में बहुत बढ़िया रिस्पांस आएगा, उसकी ग्रोथ बहुत अच्छी आएगी। धन्यवाद दोस्तों, आप मेरा वीडियो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, इस अनुभव को अपने साथ यूज़ करें।